Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो कैसी चल रही है सब लोगों की पढ़ाई? उम्मीद कर रहा हूं अच्छी चल रही होगी और मजा आ रहा होगा pharmaceutical chemistry को पढ़ने में। उम्मीद कर रहा हूं वो बहुत अच्छे से तुम लोगों को समझ में भी आ रही होगी। तो चलो आगे चलते हैं। आज हम लोग अपना next lecture, lecture number two, chapter number five का drugs acting on central nervous system, हमारे दिमाग के ऊपर यानी कि central nervous system, दिमाग और स्पाइनल कॉर्ड के ऊपर असर करने वाली दवाइयां, है ना। कल हम लोगों ने एनेस्थेटिक्स के बारे में पढ़ा था, आज हम लोग पढ़ेंगे sedatives and hypnotics. क्या होते हैं sedatives और क्या होते हैं hypnotics, इनके नाम को समझ गए तो चैप्टर हो गया आसान। फिलहाल इसके अंदर हमको चार ड्रग्स पढ़नी है। diazepam मैंने बता दिया, जिनके ऊपर स्टार लगा हुआ है उन्हीं का स्ट्रक्चर तुम लोगों को याद करना है और नाम वगैरह तो सबके याद करने हैं, ठीक है ना। जिनके ऊपर स्टार नहीं है उनका स्ट्रक्चर याद करने की जरूरत नहीं है। तो कौन कौन से ड्रग हैं? नाइट्राजी, diazepam, alprazolam, nitrazepam और phenobarbital, ठीक है। एक बार जिन लोगों को बोलने में दिक्कत है नाम को मेरे साथ दोहराना, diazepam, alprazolam, nitrazepam, phenobarbital, ठीक है ना। पॉज करके नाम को दोहराना जिससे कि नाम का प्रोनाउंसिएशन तुम लोगों का सही हो जाए। तो स्टार्ट करते हैं sedative. देखो हिंदी में लिख दिया मैंने, शांति देने वाली औषधि। <laughs> पूरी दुनिया शांति ढूंढ रही है ना, पैसा होने के बाद भी आदमी शांति ढूंढता है, शांति नहीं मिलती है। खैर ठीक है, तो आपको ये मत कह देना बगल में शांति रहती है, शांति मतलब दिमाग की शांति, ठीक है ना। अब हम लोग क्या चाहते हैं, हम लोग जब बहुत गहरी नींद सो लेते हैं हमारा दिमाग बड़ा शांत हो जाता है, है ना, दिमाग शांत हो जाता है, वो जो शांति है, ठीक है। हम लोग कहीं घूमने गए हिली एरियाज में, बैठे हैं, बर्फ के, बर्फ गिर रही है, बैठे हुए हैं किसी जंगल में बैठे हुए हैं, ठीक है, उसका आनंद ले रहे हैं नेचर का, और उस समय जो हमको फीलिंग आती है, हमारा दिमाग इतना शांत होता है, हम लोग खुश होते हैं ना, वो जो, वो जो शांति है, that is called शांति। वो शांति की बात हो रही है यहाँ पर। तो sedative ऐसी दवाइयां जो वैसा ही एहसास कराएं कि हम बहुत ठीक, एकदम दिमाग शांत, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, sedative बोलते हैं। तो sedative are type of drug, ऐसी ड्रग्स हैं, इस टाइप की ड्रग है डैट जो कि या कि स्लोज डाउन, धीमा कर देती हैं your brain activity. आज के टाइम पे हम हर पल कुछ ना कुछ सोच रहे हैं, ठीक है। तुम लोग जिस एज पे आ गए हो, पढ़ाई कैसे करनी है, इतने सारा कोर्स है, तुम थोड़े से बड़े हो जाओगे, शादी हो जाएगी, कमाए कैसे हैं, बच्चों की फीस है, ये वो, दिमाग ऑल टाइम चल रहा है।
ठीक है ना। खाना खा रहे हो दिमाग चल रहा हो, खाली बैठे हो दिमाग चल रहा हो, लेटने सोने चले गए, आज के टाइम पे भी ज्यादातर लोगों के साथ दिक्कत होगी, लेटे हो सोने गए हो दिमाग चल रहा है। ये दिमाग चल रहा है ना, इसी प्रोसेस की, ये जो प्रोसेस होती है इसको ये क्या कर देते हैं, धीमा कर देते हैं। और जैसे ही हमारा दिमाग सोचना कम करेगा, हमारे दिमाग को शांति मिल जाती है। सोचने से भी दिमाग थकता है, ऑब्वियसली बात है ना, पढ़ते हैं सोचते हैं दिमाग थकता है, ठीक है। They are use to make you feel more relax, obviously बात है, एक गहरी नींद सो लो, सारी थिंकिंग प्रोसेस बंद हो चुकी होती है, तभी कहा जाता है गहरी नींद। तो उसमें क्या होता है, आपकी बॉडी पूरी रिलैक्स होती है, आप काफी रिलैक्स फील करते हो। सेम काम ये दवाई करेगी। डॉक्टर कॉमनली आमतौर पर प्रिस्क्राइब, प्रिस्क्राइब मतलब मेडिसिन देती है, sedative to treat condition like anxiety, मैंने बताया था एंजाइटी मतलब चिंता, एंड स्लीप डिसऑर्डर, जिनको नींद नहीं आती है, रात में सो रहे हैं दो दो घंटे लेटे हुए नींद नहीं आ रही है, ठीक है, सोए जल्दी उठ गया, फिर पूरा दिन थकान लग रही है, तो अगर चिंता बहुत ज्यादा कर रहे हो तो स्लीप डिसऑर्डर हो ही जाएगा, नींद नहीं आएगी प्रॉपर, ठीक है ना। तो डॉक्टर्स क्या कर रहे हैं, एंजाइटी यानी कि बहुत ज्यादा सोचना, बहुत ज्यादा चिंता करना, बेवजह सोचना, दैट इज योर एंजाइटी. और स्लीप डिसऑर्डर को ठीक करने के लिए sedative देते हैं। They also use as general anaesthetics, ये पढ़ चुके हैं हम लोग कल के लेक्चर में, sedatives भी हम लोग देते हैं जनरल एनेस्थेटिक्स के रूप में, डिपेंड करता है कैसी कंडीशन है और किस तरह के कॉम्बिनेशन में हमको चीजों को यूज करना है। बात समझ में आ रही है। hypnotics, कृत्रिम, कृत्रिम मतलब समझ रहे हो ना, आर्टिफिशियल, निंद्राजनक औषधि। <laughs> कृत्रिम ऐसी दवाइयां जो आपको नींद वाली फीलिंग लेके आएंगी और आप कहोगे कि हाँ मुझे अब नींद आ रही है, मुझे अब सोना चाहिए। नॉर्मली नींद तो आ नहीं रही है, है ना। तो नींद लाने वाली, नींद को इंड्यूस करने वाली, अभी खा लो, अभी एकदम फ्रेश हो खा लो तो ऐसा लगेगा कि पता नहीं कितना काम किया, बस सोना है मेरे को। तो जो नींद लाने का काम करेगा, इंड्यूस करने का काम करेगा, इंड्यूस मतलब कोई चीज पैदा कर देना, इंड्यूस मतलब कोई चीज पैदा कर देना, कोई चीज पैदा करना। तो क्या hypnotics आर मेडिसिन, ऐसी मेडिकेशंस हैं यूज टू इंड्यूस, क्या इंड्यूस करती हैं, इंड्यूस करती हैं और एक्सटेंड करती हैं। देखो कई बार क्या होता है बच्चों, हम सो रहे हैं, दो घंटे बाद नींद खुल गई, अब नींद ही नहीं आ रही है, तो वो छोटी नींद नहीं, उसको बढ़ाना है चार पांच छह घंटे के लिए, एक्सटेंड बढ़ाना, खींचना, एक्सटेंड मतलब बढ़ाना और खींचना, और improve the quality of sleep, नींद को पैदा करना है, नींद को लंबा खींच के जा लेके जाना है, ये नहीं कि आधी रात में जग के बैठ गए और फिर टहल रहे हो इधर उधर। Improve the quality of sleep, और जो तुम सोते हो ना वो एकदम बेधड़क गहरी नींद सो। ऐसे इन चीजों के लिए हम लोग hypnotics का यूज करते हैं। टू रिड्यूस वेकफुलनेस, कई बार होता है ना तुम लोग सोच, कई बार ऐसी नींद तुम लोग देखी होगी, जब सोते हो तो ऐसा लगता है कि सोई नहीं है, जग ही रहे थे, लेकिन एक्चुअल सो चुके होते हैं, दिमाग ऐसा लगता है हम लोग जग ही रहे थे, है ना। तो जो वेकफुलनेस है, वेकफुलनेस, वेक मतलब जागना, ऐसी नींद ना हो कि जगता हुआ सा फील हो, तो उसको रिड्यूस करना है, रिड्यूस मतलब कम करना, रिड्यूस मतलब कम करना, ठीक है। ड्यूरिंग स्लीप, नींद आते वक्त ये ना लगे कि बस थोड़ा सा खट हुआ उठ गया एकदम से, है ना, और ऐसा लग रहा है कि सोई नहीं बस जग ही रहे थे, लेकिन होता क्या है, सो तो रहे होते हैं लेकिन प्रॉपर डीप बहुत गहरी नींद नहीं होती है। तो I think समझ में आ गया होगा, sedative मन को शांत करने वाले, hypnotics निद्राजनक नींद पैदा करने वाले, ठीक है। अब अगर ये टर्म्स तुम लोगों को क्लियर हैं तो पूरा कॉन्सेप्ट आ गया, अच्छा ये दवाइयां हैं, अब चीजें हमारे लिए क्या हो जाएंगी, पढ़ना आसान हो जाएंगी। क्लियर है? चलें आगे। बेसिक डिफरेंस के तौर पे हम समझ लेते हैं इसको। ड्रग रिड्यूस एक्साइटमेंट, बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट, एक्साइटमेंट मतलब ये नहीं खुशी, एक्साइटमेंट इसकी भी हो सकती है, बहुत ज्यादा टेंशन हो रही है, दिमाग हम बहुत ज्यादा एक्साइट हो रखे हैं। रिड्यूस करती है एक्साइटमेंट। काम, काम मतलब शांत करना, लिख लो, काम का मतलब शांत करना, ठीक है। The patient without inducing sleep, आपको सुलाएगी नहीं दवाई ये, आपके दिमाग को शांत कर देगी, है ना। आप सोओगे नहीं लेकिन आपका दिमाग शांत हो जाएगा। दे आर एंजियोलाइटिक, एंजियोलाइटिक मतलब चिंता को खत्म करने वाले, चिंता तोड़ने वाले, चिंता को खत्म करने वाले, है ना। Sedative in higher doses produce hypnosis, अगर इनकी डोज बढ़ा दी जाए तो नींद आ जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो ये हिप्नोसिस तरह बिहेव कर सकते हैं। और drug which produce sleep resembling natural sleep, एक ऐसी दवा जो नींद पैदा करे जो बिल्कुल नेचुरल लगे हमको कि अच्छा नींद आ रही है, फील नहीं होगा कि हाँ दवाई की वजह से आ रही है, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, hypnotics. तो यूज फॉर इनिशिएशन यानी कि शुरू करना, और मेंटेनेंस बनाए रखना, किसको, नींद को, नींद को शुरू करना, लिख लेना हिंदी में, इनिशिएशन मतलब शुरू करना, एंड मेंटेनेंस उसको बनाए रखना, ठीक है। Hypnotics in higher doses produce general anaesthesia, अगर hypnotics की डोज बढ़ा दी जाए तो एनेस्थीसिया वाली कंडीशन आ सकती है, बेहोशी हो सकती है। क्लियर है बातें? तो ये बेसिक डिफरेंस दिमाग में रख लेना sedative का और hypnotics का। दो मिनट वीडियो को पॉज कर लो अच्छे से, sedative hypnotics, sedative hypnotics क्या बेसिक डिफरेंस है इसको दिमाग में सेट कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। Okay, classification of sedatives and hypnotics, ठीक है। क्लासिफिकेशन पता ही होगा तुम लोगों के कोर्स में है, ठीक है। तो तीन वैरायटी में तोड़ा हुआ है हमने, अगेन दो तरीके से तोड़ा हुआ है जो लास्ट टाइम मैंने बताया था। एक उनके अंदर कौन सा कंपाउंड है मेन, इसके अंदर बेंजोडाइजेपिन पाए जाएंगे, जिनके अंदर बार्बिट्यूरेट पाए जाएंगे, जिनके अंदर बेंजोडाइजेपिन नहीं होंगे उनके अंदर भी फर्दर उनका एक्शन, ये हो गया बेंजोडाइजेपिन जो उनके एक्शन के हिसाब से कौन से hypnotics हैं, कौन से एंटी एंजाइटी, एंटी मतलब एंजाइटी को उल्टे चिंता खत्म करने वाले, एंटी कन्वर्जेंट, कन्वर्जेंट मैंने बताया था ऐठन वगैरह जो होती है, anti convulsant, barbiturate long acting जो लंबे समय तक काम करेंगे, शॉर्ट एक्टिंग थोड़े समय के लिए काम करेंगे, अल्ट्रा शॉर्ट, शॉर्ट एक्टिंग जो बहुत ही थोड़े समय के लिए काम करते हैं। नॉन बेंजोडाइजेपिन्स, ठीक है ना, तो जोपिक्लोन, ये इनके एग्जाम्पल है आगे, डाइजी, diazepam, flurazepam, nitrazepam, alprazolam, nitrazepam, diazepam इसमें भी आता है एंटी एंजाइटी में, एंटी कन्वर्जेंट में भी diazepam आता है। तो diazepam एक कॉमन हो गया, तीनों में तुम लोग लिख सकते हो, ठीक है। फिर ये क्या है, क्लोरडाइजेपॉक्साइड एंड लोराजिपाम, ये क्या है, clonazepam and oxazepam. Long acting में बात करें तो फिनोबार्बिटोन, मीफोबार्बिटोन। शॉर्ट एक्टिंग में बात करें तो butobarbitone, secobarbitone. Ultra short acting में बात करें थियोपेंटोन, मीथोहेक्सिटोन, ठीक है। नॉन बेंजोडाइजेपिन्स की बात करें तो जोपिक्लोन, जोल्पिडेम। क्लियर है? चलें आगे। तो इनमें से हमारे पास जो चार ड्रग्स हमारे कोर्स में है, स्टार्ट करते हैं उनको बारी बारी से। ओके, ये थोड़ा सा हो गया, ओके कोई बात नहीं, आते हैं आगे। आ, इसको मैं थोड़ा सा ठीक कर दूं, चलो कोई बात नहीं। diazepam के बारे में बात करते हैं पहले। Diazepam is used to treat anxiety, obviously बात है, अभी हमने देखा diazepam क्या है, एंजाइटी को ट्रीट करेगा। अल्कोहल विड्रॉल, जब बहुत लोग दारू पीते हैं और अचानक से दारू पीना बंद कर दें, तुम लोग देखा होगा, तुम लोग अगर किसी ने इसको देखा हो आसपास जो नशेड़ी होते हैं, अगर शाम आते आते उनको दारू ना मिले तो उनके हाथ पैर कांपने लगते हैं, अजीब सी फील होने लगता है। तो इसको कहते हैं विड्रॉल, यानी कि छोड़ना। अल्कोहल छोड़ोगे तो उसके कुछ सिम्टम्स स्टार्ट होते हैं, इंसान उससे घबराने लगता है, इसीलिए वो दारू उसको चाहिए होती है, ठीक है। तो उन सिम्टम से निपटने के लिए भी हम diazepam का इस्तेमाल करते हैं। सीजर्स, दौरा पड़ना लिखा हुआ है, दौरे पड़ते हैं जो, उस केस में भी हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, diazepam इस्तेमाल करते हैं। It is also use to relieve muscle spasm, मांसपेशियों का जो ऐठन होता है उससे भी हमको ये राहत देता है। And to provide sedation, sedation word अब क्लियर हो गया है, सेडेशन, ठीक है ना, शांति देता है, ठीक है ना। प्रोवाइड सेडेशन, दिमाग को शांत करने के लिए बिफोर मेडिकल प्रोसीजर, अगर कोई मेडिकल प्रोसीजर हो रही है, है ना, हम लोग एनेस्थीसिया दे रहे हैं तो sedative भी साथ में देते हैं ताकि पेशेंट का दिमाग जो है वो क्या हो जाए, शांत हो जाए, वो कोई एक्टिविटी ज्यादा ना करे। This medication works by calming, calm मतलब शांत करना, ब्रेन को एंड नर्व्स, जो हमारी नर्व्स होती हैं, है ना, फड़कती है, हम कहते हैं नसों का फड़कना, तो नर्व्स को और ब्रेन को क्या कर देती है, ये शांत कर देगी। बात समझ में आ रही है? अगली जो हेडिंग है बच्चों, वो हेडिंग है, वो थोड़ी खिसक गई सेटिंग में, chemical name and structure. Clear है? अगली हेडिंग क्या है, केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर। तो इसका, हाँ ठीक है, तो केमिकल नेम देखें अगर diazepam का हम लोग, तो जरा ये देखो diazepam का स्ट्रक्चर जरा देख लो, स्ट्रक्चर जरा हम लोग देख सकते हैं। वन फोर diazepam, हम लोग यहां से स्टार्ट करेंगे, ये नंबर है वन, ये है टू थ्री फोर, इसको काउंट नहीं किया जाता, ये ब्रिज है, ठीक है, ये फाइव, एक मिनट कुछ गड़बड़ हो गई, हाँ एक गड़बड़ हो गई, वही मैं कहूँ ये सेवन पे आ रहा है, ये तो वन सही है, टू, इसको थ्री को भूल गया मैं, फोर, ये फाइव एंड ये six, this is seven eight nine, ठीक है ना। ये जो गोला देख रहे हो बीच वाला, यही है डाइजी, बेंजोडाइजेपिन, ठीक है ना। और वन फोर लगा हुआ मतलब वन और फोर पे कौन लगा हुआ है, एन, वन और फोर पे कौन लगा हुआ है, नाइट्रोजन लगा हुआ है। तो ये मेरे पास जो बीच वाला गोला है ये है मेरा मेन फैमिली का ग्रुप, जिससे हम पहचानते हैं कि अच्छा ये बेंजोडाइजेपिन है। अब इसमें क्या क्या लगा हुआ है, कीटोन ग्रुप, समझते हो ना, कीटोन ग्रुप, ये वाला फंक्शनल ग्रुप जो होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कीटोन बोलते हैं। ये ये लगा हुआ है तो बोल दिया कीटो ग्रुप। ये एक डंडा जहां पे केवल डंडा होता है उसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब यहां पर क्या लगा हुआ है, सी एच थ्री लगा हुआ है, मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, सिंगल डंडा वन मिथाइल लगा हुआ है। फिफ्थ पर पूरा बेंजीन लगा हुआ है, बेंजीन को हम लोग क्या पढ़ते हैं, फिनाइल पढ़ते हैं, ठीक है। सेवंथ पे क्लोरो लगा हुआ है, तो नाम क्या पड़ा इसका diazepam का, सेवन पे क्लोरो है, वन पर मिथाइल है, फाइव पर फिनाइल है, ये फाइव पर क्या लगा हुआ है, फिनाइल लगा हुआ है। थ्री एच थ्री पर, ओके थ्री पर क्या लगे हुआ, मतलब थ्री पर कौन सा ग्रुप लगा हुआ है, थ्री पर देखें अगर हम लोग तो यहां पर एच और एच लगे हुए हैं, ठीक है। One four benzodiazepine, one four benzodiazepine, two one, two पर क्या लगा हुआ है, कीटोन ग्रुप, जिसका सफिक्स क्या इस्तेमाल होता है, वन इस्तेमाल होता है, ठीक है। ये जो नेमिंग है किस तरह से करनी है, जो बेसिक तुम लोगों ने सीखा रखा है अपना किसमें, क्लास इलेवेंथ में और क्लास ट्वेल्थ में, वही बेसिक है। और वही बेसिक चैप्टर तुम्हारा क्या है, जो चैप्टर नंबर फोर जो मैंने कहा था बताऊंगा करके, एक्चुअली है क्या वो पूरा अगर उसको डिटेल में पढ़ाना पड़ेगा, और डिटेल चैप्टर का वेटेज बहुत कम है, एक या दो कंपाउंड आते हैं और उसके कम से कम बनेंगे सात आठ लेक्चर कायदे से समझाने के लिए, तो इसीलिए उसको मैंने लीव कर दिया। थोड़ा सा अपना रिवाइज कर सकते हो आप लोग बीच में, इलेवन ट्वेल्थ की बेसिक ऑर्गेनिक का नॉमेनक्लेचर है ये, ठीक है ना। तो मैंने तरीका समझा दिया किस तरह से फिलहाल इसे याद करना है। तो diazepam का ये है इसका आईयूपीएसी नेम बोल लो, तुम्हारे कोर्स के हिसाब से चलें तो उसमें लिखा हुआ है केमिकल नेम, और ये इसका क्या हो गया, केमिकल स्ट्रक्चर हो गया, ये this is structure. कोशिश मैंने की है इजीली याद हो सके। तो पहले सबसे पहले मेन ग्रुप याद करोगे, ये रहा मेन ग्रुप वन फोर बेंजोडाइजेपिन, इसमें क्या क्या लगा हुआ है, एक मिथाइल लगा है, कीटो ग्रुप लगा है, फिनाइल लगा हुआ है, क्लोरो ग्रुप लगा हुआ है। इस तरह से याद करोगे तो जल्दी याद हो जाएगा। क्लियर है? क्लियर है? चलें आगे। ओके, यूजेस की बात करें तो एंजाइटी में इस्तेमाल होता है, चिंता को दूर करने के लिए। अल्कोहल विड्रॉल देख लिया हमने। इंसोम्निया, इंसोम्निया होता है नींद ना आना, नींद ना आना, उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, इंसोम्निया कहते हैं। एंटी कन्वर्जेंट, ठीक है, इसकी बात हम कई बार कर चुके हैं। स्टेबिलिटी एंड स्टोरेज कंडीशन क्या रहेगी, ऑल टाइप्स ऑफ फॉर्मुलेशन, इसकी जो भी फॉर्मुलेशन, फॉर्मुलेशन है ये हर फॉर्म में आता है, टैबलेट की फॉर्म में आएगा, सॉल्यूशन की फॉर्म में आएगा, इंजेक्शन की फॉर्म में आएगा, जिस फॉर्म में भी आएगा उसको हमें इसे 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही स्टोर करना है। क्लियर है बातें? फॉर्मुलेशन की बात करें, जैसे मैंने बताया टैबलेट की फॉर्म में भी आता है, ओरल सॉल्यूशन की फॉर्म में भी आएगा, इंजेक्शन और रेक्टल जेल्स। रेक्टल जेल्स का मतलब जो एनस होता है, एनस, ठीक है ना, एनस के अंदर लगाने के लिए जेल्स आते हैं कुछ। ब्रांड नेम की बात करें तो वैलियम, डायस्टेट, डायस्टेट, एक्वाडाइल, ठीक है। तो यहां पे तो कुछ समझाने वाला था नहीं, यहां पे सिर्फ हमको याद करने वाला पार्ट था। क्लियर है बातें? चलें आगे। alprazolam, तो देखो alprazolam क्या बोल रहा है, ठीक है। alprazolam इज, alprazolam सुना होगा, एक बड़ा कॉमन नाम सुना होगा तुमने नींद की दवाई का, जिसका नाम है अल्प्रेक्स, सुना है? ठीक है, वो जो नींद लेके आती है, तो वही है alprazolam. उसके अंदर क्या होता है, साल्ट, alprazolam. अब की बार देखना किसी के बूढ़े दादा दादी लोगों को जिन्होंने डॉक्टर ने अल्प्रेक्स लिखी होगी तो उसमें तुमको ये साल्ट मिल जाएगा alprazolam, ठीक है। यूज टू ट्रीट एंजाइटी, चिंता को दूर करने के लिए। पैनिक डिसऑर्डर, पैनिक डिसऑर्डर क्या होता है बच्चों, कि जब कोई बहुत ज्यादा सोच लेता है, किसी चीज से डरने लगता है, तो उसकी पूरी बॉडी में एक ऐसी एक्टिविटी होती है, बॉडी में कंपन सी हो सकती है, बॉडी में उसको फील होगा कि बॉडी में बड़ा अजीब गरीब से हो रहा है। ऐसा लगता है ना कई बार कि तुम लोग बोलते हो अब तो गए, पता नहीं अंदर से क्या हो रहा है। वो एक्चुअली ब्रेन की सारी चीजें होती है, हार्ट बीट बढ़ जाती है, एक डर जैसा पैदा हो जाता है बॉडी के अंदर। That is your panic disorder, ठीक है ना। इट बिलोंग्स टू बेंजोडाइजेपिन्स, ठीक है, हम लोग क्लासिफिकेशन में देख चुके हैं, ये बेंजोडाइजेपिन्स के अंदर आते हैं। It act on the brain and nerves, ये ब्रेन और नर्व्स पे दोनों पे काम करता है, ठीक है। प्रोड्यूस कामिंग इफेक्ट, कामिंग मतलब शांत, मैंने बता दिया था, ये क्या करेगा, दिमाग को शांत करते हैं। It works by increasing the effect of certain natural chemical, ये काम करता है बाय इंक्रीजिंग, बढ़ा करके किसका असर, कुछ natural chemical in the body like GABA. अब गाबा क्या है, यहाँ पे डिटेलिंग में हमको अभी नहीं जाना है। गाबा का फुल फॉर्म होता है गामा अमीनो ब्यूटारिक एसिड। ये केमिकल कहीं ना कहीं एक तरह से कह सकते हैं हमको शांत करने में हेल्प करता है, तो इसी के इफेक्ट को क्या करता है, ये बढ़ा देता है, ठीक है। या फिर थोड़ा सा आज की स्लाइड थोड़ी गड़बड़ हो गई है, तो कोई बात नहीं, मैं इसको थोड़ा सा कर देता हूँ, इसको समझा देता हूँ कि स्लाइड एक्चुअली हुआ क्या है ये। Okay, chemical structure, chemical name and structure, heading समझ में आ गई, chemical name and structure, clear है। अब ये तो एट क्लोरो वन, इसको उठा करके मैं यहीं ले आता हूं तो नाम एक साथ हो जाएगा, एट क्लोरो वन मिथाइल, ठीक है ना, ये पूरा नाम आ गया। ये थोड़ा सा आज स्लाइड में कुछ गड़बड़ होगी मेरे को लग रहा है, कोई बात नहीं, तो मैं इसको यहाँ से इरेज कर देता हूँ।
चलो ठीक है ना। अगली हेडिंग हमारे पास क्या है, केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर। नाम क्या है, eight chloro one methyl six phenyl four H one two four tri azolo four three A one four benzodiazepine. ठीक है, इसको स्ट्रेट करके लिखना, काफी लंबा नाम है, मैं समझा देता हूँ। देखो फिर से वही कहानी आई, इसमें जो मैंने पिछली बार बताई थी कि भाई ये तो मेरे पास मेन कंपाउंड है ही, पहले भी था ना ये वन फोर, क्या है ये वन फोर बेंजोडाइजेपिन, ये रहा मेन कंपाउंड। फिर वन टू फोर यानी कि वन यहां से स्टार्ट हो, वन टू थ्री जॉइंट गिनते नहीं है, अगले पे आ गए फोर। ये मेरे पास क्या लगा है ट्राई एजोलो, एक दो तीन, तीन क्या लगे हुए हैं नाइट्रो कंपाउंड एक साथ लगे हुए हैं, तो क्या बोला गया ट्राई एजोलो। चार पे कुछ लगा नहीं, केवल हाइड्रोजन है। फिर सिक्स पे क्या लगा हुआ है फिनाइल, छठे पे क्या लगा हुआ है बेंजीन है, तो उसको फिनाइल, फिनाइल बोला गया। फिर जॉइंट नहीं गिनेंगे सेवन और एट, एट पे क्या लगा हुआ है क्लोरो, तो एट क्लोरो। उम्मीद कर रहा हूं नाम समझ में आ गया होगा, ठीक है। और ये इसका नाम हो गया। फिर से देखो sedative और hypnotics जो बेंजोडाइजेपिन है उनका मेन कंपाउंड याद रख लो, कि इसमें एक में कीटोन निकला हुआ था, इस वाले फिनाइल कॉमन है सब में, यहाँ क्लोरो भी लगा हुआ था पिछले वाले में, इस बार ये थोड़ा सा अलग हो गया, उधर कीटोन था, इधर पे कुछ ऐसा ग्रुप बना हुआ है। तो क्या करना है, कंपेरेटिव स्ट्रक्चर को बना करके तीनों को ध्यान से देख लोगे तो स्ट्रक्चर याद हो जाएगा खटाक से। क्लियर है? चलें आगे। यूजेस, यूज की बात करें तो ट्रीट एंजाइटी, पैनिक डिसऑर्डर, ठीक है। स्टेबिलिटी डिसऑर्डर की बात करें, store at room temperature, keep away from excess heat, moisture, it can break the medication sooner. अगर तुम इसको, अ, कहाँ रख दोगे, हीट के पास, मान लो किचन में रख दिया है जहाँ तवा मतलब सब्जियां बन रही है, मॉइस्चर मान लो इनकेस गलती से जेब में रखा था, जेब में दवा पड़ी थी, नहाने गए और निकाली बाथरूम में रख दी, वहाँ मॉइस्चर बहुत ज़्यादा, तो उस केस में क्या होगा, ये दवा जल्दी से खराब हो जाएगी। Protect from direct sunlight, direct sunlight इसको खराब कर सकती है। Keep out of reach of children, बच्चों से दूर रखना ही है भैया। sedative hypnotic से बच्चे ने गलती से भी खा लिया तो ये डोज बड़ों के लिए होती है, बच्चों की हालत खराब हो जाएगी, ठीक है। Then formulation की बात करें तो किस रूप में है ये, टैबलेट के रूप में पाया जा रहा है। किस रूप में पाया जा रहा है, टैबलेट के रूप में पाया नहीं जा रहा है, टैबलेट के रूप में बनाया जाता है। फॉर्मुलेशन का मतलब क्या होता है, कोई, आ, ड्रग्स जो है वो किस रूप में बनाई जा रही है। क्लियर है? चलें आगे। ओके, ब्रांड्स की बात करें, ये थोड़ा सा कट के इधर आ गया है, इसी का ब्रांड की बात करें अगर तो ब्रांड है जेनेक्स, जेनार एक्सआर और नाइट, आ, वो नीरावाम। क्या नाम हो गया, नीरावाम। अब बात करते हैं हम लोग नाइट्राजीपाम की। इसकी बात करें नाइट्राजीपाम की, थोड़ी सी स्लाइड साथ गड़बड़ हो गई है, कोई बात नहीं, मैं समझाता हुआ चलूंगा।
नाइट्राजीपाम, ठीक है। नाइट्राजीपाम की बात करें तो क्या बोल रहा है, इट इज हिप्नोटिक ड्रग। कैसी ड्रग है ये? हिप्नोटिक ड्रग है। It belongs to class benzodiazepine. किस क्लास को बिलोंग कर रहा है ये? बेंजोडाइजेपिन क्लास को बिलोंग कर रहा है। क्लासिफिकेशन में देखा था हमने। It is used for short term, थोड़े समय के लिए, relief from severe disabling anxiety. ऐसी एंजाइटी जो आपको डिसेबल कर दे, आप बिल्कुल मतलब बेचैन हो जाओ, बहुत ज़्यादा परेशान कर दे। तो कैसे यूज होती है? It is used for short term relief, कुछ समय के लिए, मतलब, अ, शॉर्ट टर्म, कुछ समय के लिए दी जाती है। इसको हम लोग बहुत लंबे समय तक इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि नाइट्राजीपाम से हैबिचुअल हो जाता है आदमी, इसीलिए शॉर्ट टर्म के लिए इस्तेमाल करेंगे, दस दिन पंद्रह दिन, ठीक है ना। Relief from severe disabling anxiety and insomnia, ठीक है ना। तो नींद ना आना जैसे बताया था मैंने, तो इन चीजों के लिए इससे हम लोग यूज करते हैं। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर के सामने दिख रहा है, ये बीच में घुस गया इस तरीके से, ठीक है। कुछ आज सेटिंग गड़बड़ हुई है। नाम की बात कर लें इसकी तो सेवन नाइट्रो, ये मेरे पास कंपाउंड फिर से स्टार्ट कर लेंगे यहां से। हम्म, हाँ ये आ जाएगा मेरे पास। आ, हाँ सेवन पे क्या लगा हुआ है? नाइट्रो, ये लगा मेरे पास नाइट्रो ग्रुप, किस पे लगा हुआ है? सेवन पे, ठीक है। इसको मैं हटा दूंगा ना, तुम लोगों को देखने में दिक्कत आएगी बाद में। ये लगा हुआ है क्या? नाइट्रो, क्लियर है। फिर लगा हुआ है, अ, one four, one two, one two three four five six seven and eight, कुछ गड़बड़ हो गई आई थिंक। हम्म, फाइव पे क्या लगा हुआ है? टू, हाँ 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 ठीक है, ओके, नाम थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, इसको बताता हूं मैं। सेवन नाइट्रो, फाइव पर है two three four five six, five पर क्या लगा हुआ है? Two three four five six, क्या लगे हैं? पेंटा, पेंटा मतलब पांच, ड्यूटेरी, ड्यूटेरियोफिनाइल मतलब ड्यूटेरियम लगा हुआ है यहां पर, एच ना लग करके, एच क्या होता है? हाइड्रोजन होता है, एच ना लग करके क्या लगा हुआ है? ड्यूटेरियम लगा हुआ है, है ना, डी लगा हुआ है। वन थ्री डाईहाइड्रो, वन पे भी एच लगा और थ्री पे भी क्या लगा हुआ है? एच लगे हुए हैं। One three dihydro one four benzodiazepine, one four benzodiazepine. अच्छा सॉरी ये गलत हो गया, नेमिंग वही, मेरे को कुछ गड़बड़ चल रही है यहाँ पर, ये गड़बड़ कर दी। फाइव के बाद क्या आएगा? सिक्स, और ये क्या आएगा? सेवन। तो क्लियर है, फिर से समझते हैं। सेवन पे नाइट्रो, फाइव पर क्या लगा हुआ? फिनाइल। अगर डी हटा दें सारे तो फिनाइल ग्रुप है। कौन सा ग्रुप है? फिनाइल। लेकिन इसके हर एक पार्ट पे डी लगा हुआ है, डी यानी ड्यूटेरियम, एच ना लगा होकर के। अगर तुम लोगों को बेंजीन का स्ट्रक्चर याद हो, बेंजीन का स्ट्रक्चर कैसा होता है?
याद है, और एक एक एच लगा होता है, है ना, एक एक क्या लगा होता है, एच लगा होता है, कोई दिक्कत ही नहीं थी। लेकिन है क्या अभी यहाँ पर ये एच हटा करके यहाँ पर क्या लगा दिया गया है, डी लगा दिया गया है, ड्यूटेरियम, हाइड्रोजन का जो हैवी पार्ट होता है, ठीक है। तो पाँच लगे हैं तो पेंटा ड्यूटेरियोफिनाइल वन थ्री डाईहाइड्रो वन पे और थ्री पे एच एस लगे हुए हैं, वन फोर ये बीच का जो कंपाउंड है ये तो क्लियर ही है, ये मेरे पास ये है ना, ये तो मेन कंपाउंड है जो पढ़ते आ रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। तो ये इस तरीके से क्या हो गया, वन फोर बेंजोडाइजेपिन टू वन, टू पर क्या लगा हुआ है, ये लगा हुआ कीटोन ग्रुप, क्या लगा हुआ है, कीटोन लगा है, तो उसका सफिक्स क्या लग गया, वन लग गया। क्लियर है, ठीक है। मैं जो नोट्स डालूँगा इसके वो ओरिजिनल वाले नोट्स डाल दूँगा, जैसे लास्ट लेक्चर में डाले थे, तो वहां पे सारी चीजें क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाएंगी, ठीक है ना। जो नोट्स तुम्हारे रहेंगे वो प्रॉपर रहेंगे तुम्हारे पास। क्लियर है बातें। आगे आते हैं, यूजेस की बात करें, severe anxiety, panic disorder, insomnia, seizure, इन सब चीजों में इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं। क्लियर है। स्टेबिलिटी एंड स्टोरेज कंडीशन की बात करें, it should be stored at room temperature, ये रूम टेम्परेचर में स्टोर किया जाना। Keep away from heat and light, heat और लाइट से इसे हमें क्या रखना है, दूर रखना है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो ये टैबलेट के रूप में आते हैं। ब्रांड्स की बात करें तो nitrazepam के नाम से ही फेमस है, मोगाडॉन के नाम से है, नाइटावान के नाम से है, नाइट्राजेडोन के नाम से मार्केट में मिल जाएगा। क्लियर है, चलें आगे। ओके, तो ये चलो देखते हैं अब है क्या हमारे पास। फिनोबार्बिटल क्या होता है देखते हैं। चौथा वाला है फिनोबार्बिटल। क्या होता है phenobarbital? Phenobarbital is used to treat and prevent the symptoms of seizures, sedation, hypnotics, insomnia and status epilepticus. Status epilepticus क्या होता है? वो हालत है, मान लो एक दौरा पड़ा और दूसरा दौरा, मतलब एक दौरा से निकल नहीं पाए तभी दूसरा दौरा भी पड़ गया, मतलब इंसान को संभलने का मौका नहीं मिलता है, वो हालत ज्यादा खराब हो जाती है। Status epilepticus is when a seizure, दौरा जो है लास्ट लॉन्गर देन पांच मिनट, पांच मिनट से ज्यादा अगर दौरा रहता है, या फिर the person doesn't recover between the seizures, एक सीजर के बाद दूसरा सीजर लगातार पड़ता है, उसके बीच में जो इंसान होता है संभल नहीं पाता, दूसरा सीजर फिर पड़ जाता है, नहीं दौरा फिर से पड़ जाता है। Phenobarbital may be used alone, अकेला भी इस्तेमाल कर सकते हैं और विद अदर मेडिकेशंस, दूसरे मेडिसिन के साथ भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। Phenobarbital belong to a class called anti convulsant, क्या कहते हैं इसको हम लोग, एंटी कॉन्वल्सेंट कहते हैं, ठीक है। एंड बार्बिट्यूरेट, बार्बिट्यूरेट के अंदर जो एंटी कन्वल्सेंट आते हैं उनके अंदर कौन आते हैं, फिनोबार्बिटल आते हैं, ठीक है। स्टार लगा हुआ है, इसका स्ट्रक्चर तुम्हें पता होना चाहिए। नाम की बात करें तो देखो यहां फिर से बात करूं मैं, ये स्ट्रक्चर तो याद ही होगा, ठीक है ना। तो देखते हैं इसका स्ट्रक्चर का नाम क्या है। देखो क्या लिखा हुआ, five ethyl five phenyl two four six, इसको लिख लेते हैं पीछे। हम्म, क्या लिखा हुआ है देखो, हम्म, हाँ one two three four five, ये आ जाएगा वन, ये आ गया two three four five and six. Five पे क्या लगा हुआ है, एक, वन डैश और टू डैश, यानी कि दो कार्बन लगे हुए हैं, तो ये क्या हो गया, इथाइल ग्रुप हो गया। तो यहाँ पे लिखते हैं इसका नाम हम लोग, फाइव पे क्या लगा हुआ है, इथाइल, और फाइव पर ही क्या लगा हुआ है, फिनाइल, बेंजीन लगा हुआ है, तो फाइव पर क्या लगा हुआ है, फिनाइल। क्लियर है, five ethyl five phenyl, clear है। अब उसमें हमें एक चीज और दिखानी है यहाँ पर कि H कहां कहां पर लगे हुए हैं। तो H हमारे लगे हुए हैं टू वन टू फोर और सिक्स, एक minute, one two, wait, five था two four six, one H three H five H, phenyl two four six, okay, इसके आगे लिख देता हूँ मैं, फिर समझाता हूँ इसे। Two four six one H, one पे है, फिर थ्री पे है और फिर फाइव पे है, और इसका फाइनल नाम क्या है, pyrimidine tri one, pyrimidine tri one. तो देखो यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ तक बात समझ में आ गई। फिफ्थ पे इथाइल लगा हुआ है और फिफ्थ पे फिनाइल लगा हुआ है, ठीक है ना। और टू फोर सिक्स, टू पे फोर पे और सिक्स पे क्या लगे हुए हैं, कीटोन लगा हुआ है, तो ट्राई वन, इसका नाम क्या आ गया, ट्राई वन। और वन थ्री और फाइव पे, वन थ्री और फाइव पे यहाँ पर एक दो तीन, यहाँ पर क्या लगे हुए हैं, हाइड्रोजन है, तो वन थ्री और फाइव क्या आ गया यहाँ पर, एच आ गया। तो इस तरीके से इसका नाम यहाँ दे रखा है, five ethyl five phenyl two four six one H three H five H pyrimidine tri one. Clear है बातें ये। तो इस तरीके से ये इसका स्ट्रक्चर है, ये इसका नाम है। और लास्ट में हम लोग देखते हैं इसके बारे में। यूज की बात करें, it is used as sedative, hypnotics और anti epileptic. Anti epileptic, epilepsy का मतलब क्या है, मिर्गी रोकने वाली, एपिलेप्सी, ये जो एपिलेप्सी, एपिलेप्सी, एपिलेप्सी का मतलब मिर्गी, और एंटी मिर्गी को रोकने वाली। क्लियर है, ठीक है। स्टेबिलिटी एंड स्टोरेज की बात करें, it should be stored at room temperature fifteen से थर्टी डिग्री के बीच में। फॉर्मुलेशन की बात करें तो ये ओरल एलेक्सिर और ओरल टैबलेट के रूप में आती हैं। ब्रांड्स की बात करें तो सॉल्फोटोन और ल्यूमिनल ब्रांड के नाम से ये मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर है।
ओके, तो उम्मीद कर रहा हूं बहुत ज्यादा टफ नहीं था sedative hypnotics. अगर टर्म समझ में आ गया है तो दवाइयों को थोड़ा सा यहाँ पे जो लर्निंग वाला पार्ट आता है वो है हमारे पास क्या, उसके केमिकल स्ट्रक्चर। केमिकल स्ट्रक्चर याद कर लो, उसी के हिसाब से जिस, जिस तरीके से मैं नेमिंग समझा रहा हूं उसको क्या कर लो, नाम को याद कर लो, ठीक है ना, उससे तुम्हारे लिए क्या हो जाएगा, ईजी हो जाएगा। क्लियर है बातें सारी? ठीक है, थोड़ी सी स्लाइड आज गड़बड़ हो गई है तो इसके जो सही वाले नोट्स हैं वो वाले नोट्स में अपलोड करूंगा, तुमको ईजी हो जाएगा समझना, ठीक है। तो इसको तुम्हें क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है लिख करके। केमिकल नेम और स्ट्रक्चर एकदम से याद नहीं होंगे, लिख करके क्या करोगे, प्रैक्टिस करोगे। क्लियर है? क्लियर? तो क्या करना है, रिवीजन करना है और लेक्चर को देख करके अपने खुद से भी नोट्स प्रिपेयर कर सकते हो, अदरवाइज नोट्स में डाल रहा हूं अब तुम लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। तो पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो। क्लियर है? All the best.